हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको कुंदरु की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे आसान तरीका बताऊंगा। देखिए इतना बढ़िया से लिया। कुंदरु का मतलब जो है अपन डोंडा का ही बोलते हैं। डोंडा काई की सब्ज़ी इतना बढ़िया से बनाते हैं अपन। तो देखिए मैंने इसको अच्छा तरीका से पानी डाल के इसको धुलाई किया हूँ। इस तरीका से इसको धुलाई करनी है, जो भी डस्ट पूरा निकल जाएगा। देखिए अभी इसको कटिंग कर ली है। पहले इसको दो साइड से इसको कटिंग करके इसको निकाल देनी है। इस तरीका से अपन कुंदरु की इस तरीके से कटिंग कर लेते हैं। देखिए मैंने सारे के सारे कटिंग कर लिया हूँ। देखिए अभी इसको पूरा अपन कटिंग कर लेते हैं किस तरीके से। देखिए अभी इसको इसी तरीके से इसको नाइस कटिंग करनी है चॉपिंग का सर का। देखिए इस तरीके से अपन डोंडा काया कटिंग कर लेते हैं। तो देखिए इतना बढ़िया से अपन कटिंग कर लिया हूँ। अभी इसका क्या है, मैंने एक बड़ी वाली प्याज लिया था ताकि ये हंड्रेड ग्राम के ऊपर ही है। तो देखिए ऑनियन को भी मैं इस तरीके से इसको फाइन चॉप कर लेता हूँ। ये करी बनाने के लिए बहुत ही अच्छा टेस्टी रहेगी, खाने में भी हेल्दी रहेगी। तो देखिए इस तरीके से मैंने ऑनियन को दो तरीके से मैंने इसमें फाइन चॉप कर लिया हूँ। देखिए मैंने एक बड़ी वाली ऑनियन लिया था, इसको मैं फाइन चॉप अच्छा से कर लिया हूँ। देखिए मैंने ऑयल लिया है यहाँ पे हंड्रेड ग्राम, क्योंकि ये सब्ज़ी बनाने के लिए थोड़ा सा ऑयल ज़्यादा यूज होगी। तो देखिए मैंने एक स्पून आधा मैंने जीरा ले लिया हूँ। अभी मैंने इसमें प्याज भी इसका साथ में ऐड कर देता हूँ। तो इसको अच्छा तरीका से भूज लीजिए ताकि ये लाइट कलर ना आ जाए, तब तक इसको भूज लेनी है। देखिए इस तरीके से अभी इसमें अपन जो है डोंडा काया इसमें ऐड कर देते हैं। इस तरीके से इसको भी अच्छा तरीके से मिला के फ्राई कीजिए। देखिए इस तरीके से अपन इसको फ्राई कर लेनी है। यहाँ पे मैंने टमाटर लिया हूँ, टमाटर मैंने तीन पीस लिया हूँ। इसको साइड से निकल के इसको भी अच्छा तरीके से अपन चॉपिंग कर लेते हैं इस तरीके से। देखिए टमाटर डालने में क्या होता है, थोड़ा खट्टापन अच्छा भी रहेगा। तो देखिए टमाटर हर सब्जी में टमाटर डालने से बहुत ही अच्छा टेस्टी होगी। देखिए मैंने ये तीनों टमाटर सारा काट दिया हूँ यहाँ पे। अभी इसको टमाटर को एक साइड से इसको लगा देते हैं, इसको थोड़ा सा अच्छा से मिला लीजिए इस तरीके से। तो टमाटर इसको अपन थोड़ा बीच में ऐड करनी है टमाटर को। देखिए इस तरीके से। अभी इसके ऊपर अपन नमक ऐड कर देते हैं, एक स्पून नमक ऐड करनी है, एक स्पून इसमें चिली पाउडर ऐड करनी है और इसमें एक स्पून अपन जीरा पाउडर ऐड करनी है। तो देखिए अभी इसमें एक स्पून धनिया पाउडर ऐड करनी है, जो घर में मस, मसाला ज़्यादा यूज़ नहीं होगी। तो इसी तरीके से अपन इसमें मैंने बिना चलाए इसको ढक्कन लगा दिया हूँ पाँच से दस मिनट के लिए लो फ्लेम में। तो देखिए अभी टमाटर भी बढ़िया तरीके से गल चुकी है। अभी पहले इसको टमाटर को मैश कर लेते हैं इस तरीके से। देखिए टमाटर मस्त अच्छा से गल चुकी है। अभी इसको सब्जी को परफेक्ट अच्छा तरीके से इसको मिला लीजिए या करीब, और इसको मिलाने के बाद इसको ढक्कन लगा दीजिए। फिर पाँच से दस मिनट के लिए स्लो फ्लेम में ये अच्छा तरीके से पकती है। तो देखिए अभी हमारा डोंडा काया की सब्ज़ी भी बढ़िया तरीके से पक चुकी है। देखिए इस तरीके से हमारा डोंडा काया की सब्ज़ी परफेक्ट तरीके से बन चुकी है। अभी अपन एक बोल में इसको ऐड कर लेते हैं। चाहे तो ये आप रोटी का साथ खा सकते, नहीं तो राइस का साथ भी खा सकते। इस तरीके से अपन बनाते हैं डोंडा की सब्ज़ी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो हमारा चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब।